नशे के निवारन के लिए सरकार वचनबध है इसी कड़ी में नशा निवारन अभियान के अंतरगत नई दिशा केंद्रुक्षित्री अस्पिताल सोलन के सौचनिस जिला सोलन की ग्राम पंचैत धरोट से नशा निवारन मोहिम का शुभारम जिला कारेकरम अधिकारी कारेकरम की शुरुआत धरोट पंचैत से की गई थी जहां विशेशग्य चिकिस्सक आगामी समय में जिला सोलन की सभी पंचैतों को नशे के बारे में चागरूप करेंगे जिला कारेकरम अधिकारी डॉक्टर एकर सिंग ने बताया कि धरोट पंचैत इस मोहीम में अवल आ नशा फोरी हिलत है इसको समाज से दूर करने के लिए हमें क्या क्या करना है कौन से नए आयाम हमें बनाने हैं इसकी पहर आज गराम पंचैत दरोट में की है इन्होंने हमारे क्षेद्रीय हस्पताल में संपर्क किया सीमो आफिस संपर्क किया और सरकार दोरा चलाई जारे नई दिशा केंद्र की तरफ से जिसका संयोजन हम करते हैं जिला भर में छे केंद्र हैं ऐसे जो हस्पताल छे हमारे वहां नई दिशा केंद्र स्थापिर किये लिए है तो सोलन नई दिशा केंद्र जो सोलन हस्पताल में है उसकी तरफ से आज मैं यहां ग्राम पंचैत में लोगों को हम समझाएंगे भी और लोगों से हम समझेंगे भी नशे के कारण क्या है और किया क्या जाना चाहिएगा नशे का इलाज कहा हो रहा है ये भी लोगों को समझाएगे नशे का इलाज कैसे होता है कितनी देर चलता है हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहि ग्राम पंचायत धरोट की प्रधान कमलेश कुमारी ने बताया कि स्वास्ते विभा की ये सरहानी पहल है और इस पहल से ग्रामिनों को लाब होगा हैं और सभी लोगों को इसके बारे में जाद को तिया है मे इनका बहुत भ़त धन्यवाद करना चाहते हूं कि यहां पर Гराव कि इनकोаемся के छेप लगा और लोगों को नश्यक के बारे में बहूत कुछ बताया इसे बन मिविक यह हुआ कि लोग यहां के जाब रुक हो गए हैं कि नशे के जो नशे की लख्ट है वो हमें किस परकार अपनी और खींच लेती है और अगर इसको हम छोड़ दे तो क्या क्या होगा इसने